परिवार को एक कुछ दिनों से एक एहसास जैसा हो रहा है कि कहीं ने कहीं इस इंवेस्टिगेशन को एक ऐसी दिशा में ले जाए जा रहा है जहां पर कि शायद सारी बातें ना पाएं जो जो भी यह इनका जो नार्कोटिक्स का एंगल है नार्कोटिक्स के एंगल में जिस तरह से मंबई पुलीस एक फैशन करेड करा रही ती उसी तरह से लग रहा है जैसे कि बड़े-बड़े स्टार को बुला करके सारा मीडिया इटेंशन उधर ले जाया जा रहा है नार्कोटिक्स के केस में जो एक ओफेंस होता है वो बिना कोई औरकोटिक्स के जहां तक की गोना हो सामगरी ना पकड़ाय पा Almost impossible है बहुत से हाईकोट ने क्वषिंटकि लिए के लिए लेकर के अगर सिंडिकेट थी तो उनपे केस एक बहुत सीर्यास बनता है क्योंकि वहhelm एक कोई ने कैस करना एक financing और जो 27 एक इधारा उन पर लगाई गई यह उसमें अगर कोई ना भी पकड़ाया जाए तो भी कैसे बहुत सीरियस बनता है इसलिए एक यह इस सारे मामले में बहुत पहले मेरे को एम्स के डॉक्तर जो आज के दिन इस कमिटी में है नाम नहीं बोलूगा क्योंकि उनसे कि बहन की किछे पर फोटो थे और उन फोटोग्राफ को देख करके उन्होंने मेरे से कहा था कि यह 200 परसेंट डेथ बाइस ट्रेंगुलेशन है यह सुसाइड हो ही नहीं सकता इसलिए आज के दिन में यह समझ में नहीं आ रहा कि सीवी आई को इस मामले को अबेट्मेंट दोनों की मीटिंग भी नहीं हुई मीटिंग भी नहीं बिलाई गई तो कहीं न कहीं इस मामले को एक डिले करके और यह लग रहा है जैसे कि जो सही मामला है उसमें परिवार को फीलिंग हो रही है कि सही मामले तक जाने की जो है प्रियास उसमें कहीं न कहीं एक कमी आ रही ह और इसलिए इस इच्छा इस इस मतलब जो जो एक फीलिंग है परिवार की उसको बताने के लिए मैंने सुचा कि ये प्रेस कांफरेंस बलाना बहुत जरूरी है क्योंकि इस सारे इन्वेस्टिएशन को वापस ट्रैक पर नहीं अगर आएगा तो ये मामला बिल्कुल ही कही न से दने वहां पर है आपने का यहादिल भ Sixthि इन्वेस्टि empowered मिलाएं के नहीं बिलाये दी आउने बड़े मामले में ए statement देती है आज तक एक भी प्रेस statement सीबिया के तरफ से नहीं आया है जो की बहुत अजीब है इतने बड़े मामले में जहां पूरा देश जानना चाहरा है कि इस केस में क्या हो रहा है आज तक सीबिया के तरफ से कोई कर पा रहे हैं और दूसरी तरफ यह नार्कोटिक्स कंट्रोल व्यूरा का बड़े-बड़े फिर्मस्तार को बुला करके एक उनसे वह करने का मेरो को तो को समझ में नहीं ता हुच्छित कोई इनका कोई ड्रग ट्रेड भी लोगों का इंवाल्मेंट नहीं है कोई लोगों का सिंडिकेट को फाइनस करने का केस नहीं है इन लोगों का अगर कोई बहुत से बहुत केस होगा तो अच्छा एक्यूज के कहने से किसी का नाम अगर जुड़ा नहीं जा सकता है अतने असानी से अक्यूज तो दस आददी को बंदनाम करना चाहेगी इस केस में भी सुषान सिंग के लिए ड्रक्स खरिपती थी अब सुषान सिंग के मर्जी से खरिपती थी सुषान सिंग को मर्जी से देती थी या सुषान सिंग के पानी में या उनके चाय में या कॉफी में चुपके से मिला के देती थी ये सुषान तुम रहे नहीं जो पता पाएंगे इस के बोनने को तो कोट नहीं मान सकता ना उसको प्रोसेकुशन को मानना चाहिए इसलिए मेरे हिसाब से जो जो दिशा जा रही है इस इंवेस्टिएशन की वो दिशा जड़ा घबडाने वाली है परिवार के लिए और यह लग रहा है कही ने कहीं है यह फीलिंग आ रही है कि यह अंजाम तक जल्दी नहीं जा रहा है और यह गंभीर बात है जो मांड का बारे क्ष्टि यह हूरा है तो क्या आपको लगता है कि यह गिविस्टिकेशन भाप ज़्युति के अद्टि के अंगर दो महिने में में अगर महराश्ट के सरकार तूट कई और फिर से शिवसेना और बीज़ेफी की सरकार मन बगें बदे बहुत लूब कर रही की अब तक तो लगातार फूस्टाज कर रही है तो अच्छा नहीं लगता कि को सीबियाई को और वक्त देना चाहिए कि वह इस मामले को खुलासा जाए क्योंकि बार बार आपने भी कहा है सीबियाई ने भी कहा है कि जब महरा सरकार से लगे देखिए सीबियाई को वक्त आज के दिन से कितने दिन हो गया सीबियाई को इन्वेस्टिकेशन को स्टार्ट की आज सुपरीम कुट के जज्मेंट को भी एक महिना हो चुका है एक महिना से जादा हो गया है तो जहां तक की इन्वेस्टिकेशन का सवाल है सारी दुनिय कि पता चले का सच्चा की मीटिंग क्यों नहीं जो रही है और उनruk के साथ क्यों रहे सब्सक्राइब करने का बड़ा एक गंभीर समस्य पूठ रहा है जिसके लिए परिवार बहुत चिंतित है wait this well that is something which is well for them to take a final call and bring it in the public domain it is only when it comes in the public domain that the family will बुकरते मेरे बहुतिक कार्चाएंगा टोबेकर वीज फीम पाय। कोई सब्सक्राइब ऑपोलेस एप्टेश इनुरी के सuju पोल्ट अवया के सिब्सक्राइब ंए, युटक्परती हीज़ पर सब्सक्राइब फिर समय एंद इन वे पुटकल अएफ़ एक दोटोब्स सब्स तो यह जमूल मामला था वो तो कहीं छूटावा लग रहा है। देखिए आज के दिन एक इंप्रेशन यह आ रहा है कि विका सिंग सुषान के पिता केके सिंग के वकील जो अपनी एक तरह से अपनी राये रख रहे हैं और परिवार की राये यह कहते हुए कि एंसीबी जिस तरह से बॉलिवुड के बड़े लोगों को बुला रही है उससे स वक्त की बड़ी खबर विकास सिंग ने जाच एजेंसियों को लेकर एक प्रश्च चिन्नक खड़ा किया है सीबी आई की टीम एक हफ़ते से एक सबता से दिल्ली में है एम्स के डॉक्टरों की आखिर रिपोर्ट विसरा रिपोर्ट को लेकर जो एक अंतिम रिपोर्ट आन ये गला घोट कर की गई हत्या है इस वक्त की बड़ी खबर rather than you interpreting what I said this is a case where the family very strongly feels that somehow the pace of investigation by the CBI has suddenly slowed down and why the family says I'll tell you very clearly the CBI team is here more for more than a week they were supposed to beat the AIMS team they have not even had a meeting with the AIMS team to my knowledge and because of which the decision to convert this case from abetment to suicide if at all to murder is not taking place the doctor who had shared with me I am not taking his name because I have not consulted him before taking this press conference I don't want to embarrass him but one of the doctors in the team of AIMS I had shared the photograph of Meetu the sister who had taken the picture of Sushant Singh Rajput immediately upon his death and he is seeing the picture itself now what senior doctor of AIMS seeing the picture himself makes a statement that this is 200 percent death by strangulation and not it can't be death of us it can't be a suicidal death at all now if that was the impression given that 200 percent can't become 0 percent in this period of time so if that meeting happens then I am sure a call will be taken now if that call is taken if there is if there is I am not saying that there is a border if there is a case for border then obviously the investigation the pace of investigation will be definitely different the tenor of investigation will be different people will have to be taken into custody who are there at the home and they will have to be done custodial interrogation of and it is only in that custodial interrogation that we expect the truth to come out because unfortunately none of the family members was living with Sushant at the time of his death and because nobody was living with him obviously we don't know firsthand what happened at that home so that is why and as far as the narcotics case is concerned I must tell you something under the NDPS Act the only case made out is if there is a recovery of some quantity now the quantity determines the period of sentence it can be it can be one year it can be 10 years it can be 20 years that all depends on the quantity of narcotics seized now there is no narcotics seizure as far as these people who are being called tomorrow or day after by by the NCB is concerned if if there is a if there is a 27a allegation of somebody you know sort of financing this narcotic trade that can only be against Ria and her brother because that is the statement which has come so far the of them in being involved in financing of this narcotic trade so why why call the whole of Bollywood and and the whole purpose the family fields could be that the time the attention is completely diverted to a different because media will go wherever these big names go unfortunately so the death of Sushant Singh Rajput is somehow if this is the purpose then there is somehow there is some some effort to somehow give a closure to this case or not take it to its logical end and that is what we strongly feel and that is what I for for which I said I'm I must come out with this press conference itself is a abitment of suicide case you have not registered it as a murder case but what made you think what made you change your mind now calling it as a murder because even cbs conducted an investigation for over a month if there was any case of murder if they have got anything like the ryan case they would have changed it and they would have taken the person into custody well I have all this question I have answered this so many times before but I will answer this again for your benefit the original case we had registered as abitment to suicide because till then we thought that pithani is a friend of sushant and pithani is the person who opened that room we did not suspect him but pithani was also cooperating with the family but later on when the fire got registered and pithani was not a named accused he suddenly changed track and he started supporting ria sushant singh rajput ke pita ke wakil vikas singh is baat ki narazgi jatate uwe ki peribar na khush hai jis therese se sushant ke moth ki janch áge berh rahi thi woh kehi dhili hote hi dhikha hai dhili hi kia nahi us janch ka track change hota bhi dhikhai dhili hi raha hai झाल झाल झाल